नमस्कार, welcome to back my YouTube channel BIPIN TECH। हम आज के इस वीडियो में IRCTC से रिलेटेड एक और ज़बरदस्त जानकारी लेकर के आया हूँ। हम बात करने वाले हैं वेरीफाई अकाउंट के बारे में। IRCTC में हमें कभी-कभी वेरीफाई अकाउंट का हमें ऑप्शन आता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ऊपर में लिखा हुआ है वेरीफाई अकाउंट, यानी यह साल भर छः महीना या फिर पाँच महीना, दो महीना या कभी भी आपके साथ यह ऐसा हो सकता है। जब आप इसको आप यहाँ पे फिल नहीं करेंगे, आपका ओटीपी नहीं आएगा मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे, तब से आगे आप नहीं बढ़ सकते हैं, आप टिकट बुकिंग नहीं कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने जैसे ही पासवर्ड डाल के इंटर होने के लिए कोशिश किया, लेकिन हमें यहाँ पे वेरीफाई अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है, यानी हमें यहाँ पे अकाउंट को वेरीफाई करना है। तो चलिए मैं आप ऊपर में देख सकते हैं कि मोबाइल नंबर वेरीफाइड लिख रहा है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ ईमेल आईडी और enter OTP send your email ID, यानी जो हमारा ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा उसको हमें यहाँ पे सिर्फ इंटर करना है। लेकिन यहाँ पे मोबाइल नंबर का ऑप्शन नहीं है, यानी ऊपर में मोबाइल नंबर लिखा रहता है, मोबाइल नंबर डालने के बाद हमें उसका फिर लिखा रहता है enter OTP sent your mobile number, यानी हमारा जो मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर हमारा ओटीपी आता, यानी ऊपर में जो लिखा है, ऊपर में जो ईमेल आईडी लिखा हुआ है, फिर हमें नीचे यहाँ पे हमारा लिखा रहता मोबाइल नंबर का, लेकिन हमारा ऊपर में लिख रहा है मोबाइल नंबर वेरीफाइड, शायद हमारा मोबाइल नंबर वेरीफाइड है कि नहीं है, लेकिन यहाँ पे ऐसा लिख रहा है। तो चलिए हम पहले ईमेल आईडी को यहाँ पे देख लेते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करेंगे, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए हमें ईमेल आईडी को यहाँ पे चेंज करना है, हमें दूसरा ईमेल आईडी को डालना है, क्योंकि यह ईमेल आईडी हमें लॉगिन नहीं है, ये हमारा भाई के मोबाइल में लॉगिन है। तो चलिए हम ईमेल आईडी को यहाँ से चेंज करते हैं। आप ईमेल आईडी को भी यहाँ पे चेंज करके ओटीपी ले सकते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे ईमेल आईडी को चेंज करते हैं। हमने यहाँ पे ईमेल आईडी को चेंज कर दिया है। चलिए अब हम इस पर ओटीपी को सेंड करते हैं। तो हमें यहाँ पे सेंड ओटीपी पे सिंपली क्लिक करना है। इस पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि information email OTP send to mail, यानी हमारा जो ईमेल आईडी है, हमारा ईमेल आईडी पे ओटीपी को सेंड किया गया है। ओटीपी कभी तुरंत भी आ सकता है, देर से भी आ सकता है। तो चलिए हमें थोड़ा सा इंतज़ार कर लेना है ओटीपी आने तक। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ओटीपी आ गया है। चलिए मैं ओटीपी के इंटर कर देता हूँ। हमने ईमेल आईडी के अंदर गया, ईमेल आईडी में जाने के बाद हमें ओटीपी आ गया है। ओटीपी को हमें यहाँ पे इंटर करना है। एक बार हम फिर से ओटीपी को देख लेते हैं क्योंकि हमने ओटीपी को भूल गया। एक और चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आपका ईमेल आईडी लॉगिन नहीं है तो आप अभी जो इस समय IRCTC में जो आपको इस तरह से वेरीफाई अकाउंट का ऑप्शन आता है तो आप यहाँ से ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं, जैसे हमने चेंज किया है। हमने यहाँ पे ओटीपी की इंटर किया है। चलिए हम वेरीफाई करके देखते हैं कि यह वेरीफाई होता है या नहीं।
ओटीपी हमने जैसे ही इंटर किया, वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गया। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि congratulation OTP verification successful for the user. इसके बाद हमें यहाँ पे फिर से पासवर्ड डालना होता है। पासवर्ड डालने के बाद हमें यहाँ पे कैप्चर कोड के फिल करना होता है। इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट प्रोसेस के लिए रेडी हो जाते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पासवर्ड फटाफट डाल देते हैं। पासवर्ड डालने के बाद हमें कैप्चर कोड डालना होता है, जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे कैप्चर कोड को इंटर कर देता हूँ। कैप्चर कोड हमने डाल दिया। चलिए मैं इसको लॉगिन करता हूँ। लॉगिन होने के बाद हमें यहाँ पे पिन को इंटर करना होता है, यानी पिन हमें यहाँ पे डालना होता है। तो चलिए मैं यहाँ पे पिन डाल देता हूँ। पिन हमने यहाँ पे डाल दिया है। चलिए मैं इसको सबमिट करता हूँ। आप यहाँ से दूसरा पिन भी जनरेट कर सकते हैं, जो आप पहले से जो पिन रखें, यूपीआई जो पिन होता है, जो फोर डिजिट या आप चाहे आप जितना भी रखना चाहते हैं, उसको आपको यहाँ पे इंटर करना होता है। चलिए मैं इसको यहाँ पे इंटर कर दिया हूँ। इसके बाद मैं सबमिट करता हूँ। यहाँ पे लिख रहा है कि remember pin, please remember to keep your pin in the safe. चलिए मैं इसको यहाँ पे ओके कर देता हूँ। एक और चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हमेशा यह सवाल होता है कि सर हमारा ईमेल आईडी पे ओटीपी नहीं आता है। ईमेल आईडी पे ओटीपी कब आएगा? जब वो ईमेल आईडी आपके मोबाइल में रहेगा तभी तो आपका ईमेल आईडी पे ओटीपी आएगा। अगर आपका ईमेल आईडी उस आपका मोबाइल में रहेगा ही नहीं तो ओटीपी कैसे आएगा? आपने देखा कि हमने ईमेल आईडी को चेंज किया। ईमेल आईडी को हमने क्यों चेंज किया? क्योंकि वह ईमेल आईडी हमारा मोबाइल में नहीं था। अगर हम उस पर अगर ओटीपी को सेंड करते तो पता नहीं ओटीपी कहाँ जाता और हम उसको कहाँ से ढूंढते। इसीलिए हमने ईमेल आईडी को चेंज किया। एक और चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जब भी अगर ऐसा आपको मौका मिले, अगर आपका ईमेल आईडी का प्रॉब्लम है तो आप ईमेल आईडी को चेंज कर सकते हैं। एक और चीज़ आपने नोटिस किया होगा या नहीं किया होगा कि हमारा जब यह ऐसा प्रॉब्लम हुआ था, आप देख सकते हैं कि वेरीफाई अकाउंट सिर्फ वेरीफाई अकाउंट का ही ऑप्शन था, यानी मोबाइल नंबर वेरीफाइड करने का ऑप्शन नहीं था। वहाँ पे लिख रहा था मोबाइल रेडी ऑलरेडी वेरीफाइड, यानी मोबाइल नंबर पहले से ही वेरीफाइड था, सिर्फ ईमेल आईडी को ही वेरीफाई करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आया था। इस चीज़ को आपको नोटिस करना है कि आप मोबाइल नंबर को भी चेंज कर सकते हैं अगर आपको ऐसा मौका मिले तो। अगला बार जब हम ऐसे किया था, जब वेरीफाई का हमें जब ऑप्शन आया था वेरीफिकेशन का, तो हमारा मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों को ही हमने किया था। लेकिन इस बार हमें थोड़ा अजीब सा आया ऑप्शन आया कि हमें सिर्फ मोबाइल नंबर ऑलरेडी वेरीफाई करने का ऑप्शन आया और हमें यहाँ पे सिर्फ अकाउंट वेरिफिकेशन का ही ऑप्शन आया।
अगर आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। समझाने के टाइम में वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आप स्किप कर कर के नहीं देखें, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। एक और चीज़ मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि IRCTC से रिलेटेड, इंडियन रेलवे रिलेटेड एक से एक वीडियो या फिर न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हम IRCTC से रिलेटेड, इंडियन रेलवे रिलेटेड ही वीडियो बनाते हैं। आशा करता हूँ कि जानकारी आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। जय हिंद।